आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, यह है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सेजल। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। यह जांच दो साल से चल रही है, इन्हें कुछ नहीं मिला। लोकसभा चुनाव से पहले नोटिस भेजकर क्यों बुलाया जाता है अरविंद केजरीवाल। सीताराम येचुरी ने भाजपा पर लगाया ध्रुवीकरण का बड़ा आरोप, जानिए क्या बोले। राहुल गांधी की न्याय यात्रा पर राजीव चंद्रशेखर का तंज, पैंसठ सालों तक गरीबी हटाने का ढोंग और झूठा वादा कर किया अन्याय। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। यह जांच दो साल से चल रही है, इन्हें कुछ नहीं मिला। लोकसभा चुनाव से पहले नोटिस भेजकर क्यों बुलाया जाता है अरविंद केजरीवाल। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल गुरुवार को भी प्रवर्तन निदेशालय के सामने पेश नहीं हुए। ईडी ने दिल्ली शराब नीति घोटाले मामले में उन्हें चौथी बार समन भेजा था। हालांकि इस बार भी वो जांच एजेंसी के सामने पेश नहीं हुए। ईडी कार्यालय में जाने के बजाय मुख्यमंत्री त्यागराज स्टेडियम में आयोजित एक्सीलेंस इन एजुकेशन अवार्ड के कार्यक्रम में पहुंचे हैं। वहीं सीएम केजरीवाल ने ईडी के समन पर जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि ईडी ने मुझे चौथा नोटिस भेजा है। यह सभी नोटिस अवैध और अमान्य है। यह नोटिस एक राजनीतिक षड्यंत्र के तहत भेजे जा रहे हैं। यह जांच दो साल से चल रही है। दो साल से मैं कुछ नहीं मिला। लोकसभा चुनाव के दो महीने पहले अचानक मुझे नोटिस भेजकर क्यों बुलाया जाता है? भाजपा ईडी को चला रही है। इनका मकसद यह है कि सब करके केजरीवाल को चुनाव प्रचार करने से रोको। केजरीवाल ने दावा करते हुए कहा कि ईडी ने आज मुझे चौथा नोटिस भेजा और मुझे 18 या 19 जनवरी को उनके सामने पेश होने के लिए कहा। ये चार नोटिस अवैध और अमान्य है। जब भी ईडी द्वारा ऐसे नोटिस भेजे जाते हैं तो उन्हें अदालत द्वारा खारिज कर दिया जाता है। ये नोटिस सिर्फ राजनीतिक प्रतिशोध के अलावा और कुछ नहीं है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। सीताराम येचुरी ने भाजपा पर लगाया ध्रुवीकरण का बड़ा आरोप, जानिए क्या बोले। मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव सीताराम येचुरी ने आरोप लगाया कि अयोध्या में बन रहे राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह के नाम पर देश में ध्रुवीकरण की कोशिश की जा रही है। येचुरी मार्क्सवादी पार्टी के दिग्गज नेता रहे ज्योति बसु की पंद्रहवीं पुण्यतिथि के अवसर पर आयोजित एक कार्यक्रम में हिस्सा लेने के कोलकाता आए थे।
उन्होंने संवाददाताओं से कहा कि प्रत्येक पार्टी को सांप्रदायिक सद्भाव और संविधान के सिद्धांतों की रक्षा के लिए काम करना चाहिए। संवाददाता के अनुसार तृणमूल कांग्रेस ने अयोध्या में बन रहे भव्य राम मंदिर में 22 जनवरी को रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के दिन विभिन्न धर्मों के नेताओं के साथ एक सौहार्द रैली आयोजित करने की घोषणा की है। तृणमूल के कार्यक्रम के बारे में पूछने पर येचुरी ने कहा, हर पार्टी को सांप्रदायिक सद्भाव की रक्षा के लिए अपना अभियान चलाने का अधिकार है, लेकिन ऐसे अभियान के नाम पर कोई प्रतिस्पर्धी सांप्रदायिकता नहीं होनी चाहिए। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। राहुल गांधी का न्याय यात्रा पर राजीव चंद्रशेखर का तंज, पैंसठ सालों तक गरीबी हटाने का ढोंग और झूठा वादा कर किया न्याय। 16 जनवरी को केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर कटाक्ष करते हुए कहा कि आज न्याय यात्रा निकालने वाली कांग्रेस ने पैंसठ सालों तक गरीबी हटाने का झूठा वादा करते हुए ढोंग कर अन्याय किया है। भाजपा मुख्यालय में मीडिया से बात करते हुए केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि कांग्रेस पैंसठ साल तक देश में गरीबी हटाओ का झूठा वादा करती रही, गरीबी हटाने का ढोंग करती रही, लेकिन मोदी सरकार के साढ़े नौ सालों के कार्यकाल में ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की गरीब कल्याण की नीतियों के कारण 25 करोड़ के लगभग भारतवासी गरीबी से बाहर निकल आए हैं। राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह को लेकर राहुल गांधी द्वारा दिए गए बयान की आलोचना करते हुए राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि उनके गुरु सैम पित्रोदा ने भी कुछ दिन पहले ऐसी ही टिप्पणी की थी और राहुल गांधी जो भी सोचे वो सोचे, लेकिन हर भारतवासी के लिए राम मंदिर का एक आस्था का मुद्दा है। राहुल गांधी जो भी टिप्पणी करे, लेकिन हमारे लिए यह हमारी आस्था से जुड़ा मुद्दा है। देश की जनता राहुल गांधी की राजनीति को बखूबी समझती है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app से डाउनलोड करें। इंस्टा, हाई कुक, ट्विटर, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं www.mnsnewstv.com पर। अब वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।